हाई फ्रेंड्स आज मैं आटा का हलुआ बनाने जा रहे हैं जैसे हमारी दादी मम्मी बनाया करती थी सेम उसी स्टाइल में एकदम सिंपल एजी वे ऑफ मेकिंग आटा का हलुआ सबसे पहले एक से दो चमच घीड ले लें उसके आटा आपको जितना भी लेना आप वह ले लें आटा डालने के बाद आटे को अच्छी तरीके से भुनना है मतलब आटा का कलर चेंज होना चाहिए और एक वह सुगंद आना चाहिए आटा फ्राय होने का उसके बाद चीनी ड हल्वा बनाने का मैंने अपनी दादी नानी को ऐसे ही देखा है बनाते हूँ अब इसके बाद देखें यहां पर आटा अच्छी तरीके से फ्राय हो चुका है अब मैंने इसमें एड किया है आधा ग्लास दूद मतलब एक कप समझ ले अब दूद और आटे को अच्छी तरी किसे ड्राय हो जाए और यहां पर हमारा आटा का हलुआ बनके तयार हो चुका है तो गानी सिंग में मैं बस मैंने काजू और किसमी से यूज किया है